सब्सक्राइब करें कि इसका नाम इंडियन एडवांच रिए इसका नाम इंडियन एडवांच रिए तो जिन बच्चे को भी अप्लिकेशन फों फिल करने में इसू प्रब्लम्स डौट्स भी आते रहेंगे तो इस वीडियो में देख करकि आपको समझ मायगा कहा पर किया किस तरह से फिल करना है स्टार्टिंग कहां से वही बच्छे सोछते हिए कैसे करना होता है तो यहां पर देखते रहेगा सब बीशिके इस वीडियो को लास देखे ताकि आपको सब कुसल में आ जाए ओके स्टार्ट करना अपने ब्राउजर से Google.com उपन करना है वहाँ पर आपको टाइप करना है आपको की GLAET 2022 IAS पर टाइपर कर सर्च करना है और आप सर्च करते ही आपको दिखाई देगा यहाँ पर यही पर क्लिक करना अब जब यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है Ganeshilal Agrawal Interest Test and this interest test will be organized by the Ganeshilal Agrawal University ठीक तो application form आपके release होई है application form फिल करने के लिए for UG and PG course programs के लिए release होई है application form फिल करने के लिए आपको click here पर click करने पड़ेगे and आप new type पे open होई है scroll down करने होई फिर से फोटा सा यहाँ आप पढ़ सकते हैं कि has been released for UG and PG courses के लिए programs के लिए click here to apply online here and register here first of all यह form फिल अप कर देजगा जिसमें आपको information फिल करने होती है अपना छोटा सा information जहाँ पर अपना full name email ID contact number field कर देने होती है कौन सा city से आप belong करते हैं आप कौन से course में interest रखते हैं कौन से city है आपकी और highest qualification क्या है जो भी highest qualification होंगे आप तक का होगी आता देजेगे इन सभी details field करने से क्या होगा कि आपको best suggestion मिलता है किस के related colleges के related जो best colleges होंगे आप सभी आपके लिए आपके interest related आपके लिए best colleges आपको suggestions मिलेंगे आपके contact number आपके email ID के through तो get free counselor पे field करके get free counselor पे click कर देज़ो तो cut करना application form field करने के लिए click here to apply online यहाँ पे click करना तो जब आप यहाँ पर click करते हैं आपके पास दो option है यह है कि आपके आपस करता है तो register for offline courses के लिए और register for online courses के लिए आप क्या चाहते हैं online या offline online या offline अभी मैं यहाँ पर क्या बहूँ दो option है मेरे पास भी है एक example दे सकता और क्या यहाँ पर user for click here to login तो मैं रेजिस्टर करना चाहूँगा बहुत सारे बच्चे online के लिए करना चाहिए तो यहाँ पर online के लिए आप click कर सकते हैं register for online classes के लिए तो आपका नाम बताए father name, phone number, email id, country बताए state बताए, district बताए, course बताए कॉर्स बताए, तो कॉर्स करना चाहते है तो यहाँ पर देखेंगे, first step, second step, third step आपको complete करने होगी तो first step के लिए आपको क्या करना है course registration यहाँ पर आपको देखने है minimum qualification देख सकते है discipline बताएंगे, मेरा commerce है मैं commerce लेकरना चाहूँगा gender बताएंगा, male or female calendar पर क्लिक करना है और category बता नहीं होती है general category मेरी है 12th board university passing year which is 2012 percentage 68 अब यहाँ पर क्या कुछ बताएंगे नहीं है instructions for referral code यहाँ पर है पढ़ सकते हैं यहाँ पर तो अगर है ऐसा कुछ तो बता सकते हैं नहीं है तो verify करना होता है register course verify roll number ही तो नहीं verify होगा बात ही है अब यहाँ पर क्या है staff please ask the referral code to your related person to send here their register mobile number यह क्या है कि instructions for referral code है क्या है क्या है pass out all many students send on your their register mobile number अगर वो अपना register mobile number send करते है तो यहाँ पर regular students के लिए सबी students के लिए आपर है फोटो आपका photograph चाहिए फोटो अप्लोड करना होता है successful हो गया आपर इसी तरह से सेम आधार काट का फोटो चाहिए तो आधार का फोटो के लिए आपर अप्लोड successful हो गया और यहाँ पर जो आपको तहसील वगरह लिखना था यहाँ पर भी लिखना था आपको block number यहाँ पर भी आपको लिखना था जो भी यहाँ पर आपका icon next कर देंगे अधार का नमबर तो देना मुश्श्यल आ गया हम लोग third step पर जहाँ पर payment complete करना होता है payment में आप next करें तो book your exam आ जाता है payment करने बाद book your exam जो भी रहेगा आप book कर सकते हैं यहाँ से exam center वगरह यहाँ पर select कर लेना जो भी online के लिए तो यहाँ पर आप बताएंगे सब कुछ timing होगा आपको 30 यह बुक्ट है बुक्ना प्लीज प्रोवाइड होगा अच्छा चेक करते हैं क्या बताएं क्या आपको question 40 होगा duration 60 minute का native टेक है पर रॉंग location contact number और timing है दस बज़े से ले करके 6 बज़े क्या है प्लीज अच्छा यहाँ पर अपना WhatsApp नमर प्रोवाइड करनी है तो यह आगे बढ़ेगा ठीक है WhatsApp नमर प्रोवाइड करने के बाद आगे बढ़ेंगे और जो भी आप बुक कर सकते हैं exam के लिए date और रफिक्स से और फिर आप अपने मन पसंद जो भी date और रहेगा उस पर आप कर पाएंगे प्रोसेस बुक हो जाएगा तो आपका complete हो जाएगा यहां पर next कर पाएंगे और application form को देखेंगे और print out भी निकाल सकते हैं तो इस तरह से अपना application form को प्रोसेस को complete करना था doubt है definitely comment करें description box में link में ने दिया हूए click करके check कीजिए thank you so much for watching my video thank you